नमस्कार, स्वागत है आपका N27 News में। आपके साथ मैं हूं संजीवनी चौधरी। चार राज्यों के चुनावी परिणाम घोषित हो चुके हैं, जिनमें से बीजेपी ने तीन राज्यों में शानदार जीत हासिल की है। इन नतीजों के बाद डीएमके नेता और सनातन को लेकर विवादित बयान देने वाले उदयनिधि स्टालिन की भी प्रतिक्रिया सामने आई है। उदयनिधि ने एक बार फिर से सनातन को लेकर बयान दिया और कहा, बीजेपी ने मेरे बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया और देश के लोगों ने उस पर चर्चा की। उन्होंने कहा, मुझे माफी मांगने के लिए कहा गया था, पर मैं कोई माफी नहीं मांगने वाला, क्योंकि मैं स्टालिन का बेटा हूं और करुणानिधि का पोता हूं। मैं वही फॉलो कर रहा हूं जो उनकी आइडियोलॉजी है। अपने बयान को लेकर सफाई देते हुए उदयनिधि ने कहा कि मैं चेन्नई में एक सम्मेलन में भाग ले रहा था और केवल तीन मिनट बोला। मैंने जो कुछ कहा वो ये था कि सभी के साथ समान व्यवहार किया जाना चाहिए और उनके साथ भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए और भेदभाव के किसी भी प्रयास को खत्म किया जाना चाहिए। लेकिन बीजेपी ने मेरे बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया, इसे बढ़ा चढ़ा कर पेश किया और पूरे देश में मेरे बारे में बात करने पर मजबूर कर दिया। उदयनिधि ने आगे कहा कि प्रधानमंत्री Narendra modi ने मध्य प्रदेश चुनाव प्रचार में मेरे बारे में बात की। उन्होंने कहा कि मैंने नरसंहार का आवाहन किया है, लेकिन उन्होंने ऐसी बातें कही जो मैंने नहीं कही थी। कुछ संतों ने मेरे सिर पर पाँच से दस करोड़ का इनाम घोषित कर दिया। मामला फिलहाल कोर्ट में है और मुझे कानून पर पूरा भरोसा है। मुझसे अपने बयान के लिए माफी मांगने को कहा गया। मैंने कहा कि मैं स्टालिन का बेटा हूं, करुणानिधि का पोता हूं और मैं केवल उनके द्वारा समर्थित विचारधारा को व्यक्त कर रहा था। आपको बताते चलें कि गत सितंबर में उदयनिधि स्टालिन ने एक कार्यक्रम के दौरान सनातन धर्म के उन्मूलन का आह्वान किया था। उन्होंने इसे सामाजिक न्याय और समानता के खिलाफ बताया था। बता दें कि उदयनिधि तमिलनाडु के मुख्यमंत्री और डीएमके चीफ एम के स्टालिन के बेटे हैं। वहीं उदयनिधि स्टालिन ने कहा था कि कुछ चीजों का सिर्फ विरोध नहीं होना चाहिए, बल्कि उन्हें जड़ से खत्म किया जाना चाहिए। हम डेंगू, मच्छर, मलेरिया या कोरोना वायरस का विरोध नहीं कर सकते, हमें इसे खत्म करना होगा। इसी तरह हमें सनातन को भी खत्म करना है। वहीं सनातन धर्म को लेकर उदयनिधि की टिप्पणियों पर पूरे देश में बड़ा बवाल मचा था। भाजपा ने उनके बयान की तीखी आलोचना की थी। भगवा पार्टी के आईटी सेल प्रमुख अमित मालवीय ने उदयनिधि स्टालिन के बयान की तुलना यहूदियों के बारे में हिटलर के विचारों से कर दी थी। अभी के लिए इतना ही। ऐसी बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए सिर्फ N27 News, पकड़ हर खबर पर।
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।